नमस्कार, स्वागत है आपका D Focus में। मैं हूं प्रियंका। आज के एक दैनिक अखबार में छपे एक खबर पर आज हम चर्चा करने जा रहे हैं और हम इसलिए इस खबर की चर्चा कर रहे हैं क्योंकि ये खबर एक बड़ी खबर है। मैं आपको पहले सबसे पहले बता दूं कि इस खबर की हम पुष्टि नहीं कर रहे हैं। एक दैनिक अखबार में ये खबर छपी थी जिसपे आज हम चर्चा करने जा रहे हैं और ये बड़ी खबर क्या है मैं आपको बताऊं कि अपर नगर आयुक्त पर जांच के आदेश दिए गए हैं। जो पूर्व अपर नगर आयुक्त थे शशि प्रकाश झा, उनके लिए जांच के आदेश दिए गए हैं। कार्मिक विभाग ने यह आदेश दिया है और कहा है कि जल्द से जल्द रिपोर्ट सौंपी जाए। इस आदेश के बाद जो हमारे डीसी हैं, Bokaro के डीसी कुलदीप चौधरी जी ने इसका जिम्मा, इस जांच का जिम्मा जो है चास एसडीओ को सौंपा है और कई बिंदुओं पर चर्चा होने जा रहा है, कई बिंदुओं पर जो है जांच होनी जारी है जिसकी रिपोर्ट जो है कार्मिक विभाग को सौंपी जाएगी। ये किन बिंदुओं पर जांच की जाएगी ये हम जानते हैं हमारे वरिष्ठ पत्रकार राम नारायण शर्मा जी से, जो अभी हमारे साथ मौजूद है। शर्मा जी बताएं किन बिंदुओं पर जांच होने जा रही है?
सबसे पहले तो D Focus देखने वाले सभी दर्शकों को हमारा नमस्कार, जोहार। प्रियंका, जैसा कि दैनिक अखबार में आज एक खबर आया है कि चास नगर निगम के पूर्व अपर नगर आयुक्त शशि प्रकाश झा के द्वारा किए गए कार्यों के दौरान क्या-क्या अनियमितताएं हुई है, उससे लेकर कार्मिक विभाग ने एक बड़ा एक्शन लिया है और उस एक्शन के लेते हुए जांच के आदेश कहें कि जांच किया जाए इन बिंदुओं पर। कई क्रमवार बिंदु सौंपे गए हैं Bokaro के उपायुक्त को कि इन बिंदुओं पर जांच कर जल्द से जल्द रिपोर्ट देने का काम करें, ताकि उसके आधार पर अगर कोई बिंदु पर सही बिंदु पाए गए तो उस पर कड़ी कार्रवाई होगी और जो पूर्व के अपर नगर आयुक्त हैं उनके कार्यों की जांच की आदेश के बाद अब Bokaro के जो जिला प्रशासन है, Bokaro के उपायुक्त हैं, वो रेस हो गए हैं और इसके जांच का जिम्मा चास के एसडीओ को प्रियंका दिया गया है। आने वाले समय में इसकी पूरी परत खुलने जा रही है प्रियंका।
आपको नहीं लगता शर्मा जी की लगातार जो है बारी बारी से कभी पार्षद तो कभी डिप्टी मेयर जो है चास नगर निगम के कार्य प्रणाली पर सवाल उठाते रहे, हर वक्त जो है चास नगर निगम इस चीज को लेकर चर्चा में बनी रही है?
चास नगर निगम के कार्यों के पांच साल ही नहीं, पिछले जो दस साल के कार्यों की बात करें तो हमेशा चास नगर निगम और चास नगर परिषद सुर्खियों में रहा है प्रियंका। और छोटा ही सही लेकिन पहली बार चास नगर निगम के कार्यों को लेकर जांच के आदेश आए हैं और इसे आप शुरुआत मान लीजिए कि आने वाले समय में जिन बिंदुओं को लेकर चास नगर निगम के जनप्रतिनिधि हो, राजनीतिक दल हो या दूसरे संगठन के लोग हो, भ्रष्टाचार का बड़ा आरोप लगाते रहे, जांच की मांग करते रहे, उसको लेकर इसे शुरुआत कहा जा रहा है और शुरुआत हो चुकी है। चास के एसडीओ साहब इस बिंदुओं पर अलग-अलग बिंदु दिए गए, उन पर जांच करेंगे और जांच रिपोर्ट सौंपी जाएगी उपायुक्त महोदय को और उपायुक्त महोदय उस जांच रिपोर्ट को कार्मिक विभाग को सौंपेंगे। उसके बाद चास नगर निगम में क्या कुछ हुआ है, जो शशि प्रकाश झा जी हैं पूर्व अपर नगर आयुक्त, उनकी जांच के बाद उस स्तर की कार्रवाई भी होगी।
सिर्फ जो चास नगर निगम के अधिकारी, पार्षद और डिप्टी मेयर की ही बात नहीं है शर्मा जी, जो लगातार राजनीतिक पार्टी के अलग अलग जो नेता है उन्होंने भी चास नगर निगम पे लगातार सवाल उठाते ही रहे हैं। वो कई बार अखबारों में भी हमने देखा है और लगातार ये सवाल उठ रहे हैं। भ्रष्टाचार के आ, मामले दिखाई देते हैं अखबारों में और कई मामले दिखाई देते हैं, इस पर क्या कहेंगे?
चास नगर निगम के कार्यकाल को हमने बहुत करीब से भी देखा है प्रियंका, हमने लंबे उसके आपके कवरेज भी दिए हैं और मैं आपको बता दूं कि चास नगर निगम हमेशा सुर्खियों में रहा है और लगातार चास नगर निगम को लेकर आप देखते होंगे कि जन आंदोलन भी होते रहे और कई प्रकार के बड़े आरोप लगते रहे चास नगर निगम पर। चाहे आप अभी जो जांच के आदेश आए हैं इसकी बात कर ले, जिसमें आपको टेंडर से जुड़ी हुई बात है, कई अन्य बिंदुओं से जुड़ी हुई बात है और सबसे बड़ी जो बात है दूसरे कई बड़े बिंदु है चास नगर निगम को लेकर। जैसे आपने कहा कि उस दौरान के जो डिप्टी मेयर साहब हुआ करते थे और पार्षद गण हुआ करते थे, उन्होंने भी लगातार उस दौरान जो नगर विकास विभाग हुआ करता था और उस दौरान जो मंत्री जी हुआ करते थे उनके सामने कई बिंदुओं को लेकर उन्होंने मांग की, जैसे बाल्टी से जुड़े हुए जो मामले थे, दुकान आवंटन से जुड़े हुए जो मामले थे, या जो आपके साफ सफाई से जुड़े सामग्रियों की खरीद से जो मामले थे, लाइट्स के खरीद के जो मामले थे, इससे लेकर लगातार आवाज उठाए और भ्रष्टाचार के आरोप चास नगर निगम पर लगते रहे उस दौरान। लेकिन उस दौरान के जो मंत्री महोदय हुआ करते थे, नगर विकास विभाग के भारतीय जनता पार्टी के हुआ करते थे, और पता नहीं क्यों उन्होंने इन सारे बिंदुओं को खामोशी से ही उसको रखा और किसी भी बिंदु पर उन्होंने उस दौरान जांच के आदेश नहीं दिए। लेकिन लंबे समय बाद ही सही चास नगर निगम के जनप्रतिनिधियों का कार्यकाल समाप्त हो चुका है और अब जाकर कार्मिक विभाग ने जांच के जो आदेश दिए हैं पूर्व अपर नगर आयुक्त के कार्यों की, तो इसमें कई कलई मैं बार बार कह रहा हूं कि खुलने जा रही है प्रियंका।
और मैं आपको एक बार फिर बता दूं कि एक दैनिक अखबार की खबर की एक जो खबर थी उस पर हम चर्चा कर रहे हैं, इसकी हम पुष्टि नहीं कर रहे हैं और उसी खबर पर हम लगातार चर्चा कर रहे हैं। लेकिन शर्मा जी, आपने इतने सारे मामले बताए, आज तक ये लगातार सुर्खियों में आते रहे, अखबारों में छपते रहे, नेता ने कहा, कई नेताओं ने इस मामलों को उठाया, लेकिन अभी तक इस पर कुछ नहीं हुआ, कोई एक्शन नहीं लिया गया। तो अब जब ये एक एक्शन लिया जा रहा है तो इसे किस रूप में देखते हैं?
नहीं, मैंने कहा कि शुरुआत ही सही, छोटे से ही सही शुरुआत हो चुकी है चास नगर निगम के कार्यकाल की, तो बड़े बड़ी चीजें सामने आ सकती है प्रियंका, अगर गंभीरतापूर्वक कार्मिक विभाग अपने इन चीजों को सबके सामने रखेगा, जांच के आदेश देगा, कमेटी अगर गठित हो जाए तो और बेहतर है। और जैसा कि कहा जा रहा है कि कई बड़े मामले चास नगर निगम के जिसको घोटाले की संज्ञा दी जाती रही है उस दौरान, जैसे आपने कहा दुकान आवंटन घोटाला, अपने लोगों को दुकान दे दिए गए। कहा जाता है कि दुकान जो होता है गरीब लोगों के लिए चास नगर निगम ने बनाया था, लेकिन उसमें काफी हेरा फेरी हुई और उस दौरान उस पर मामला जबरदस्त तरीके से उठाया भी गया, लेकिन कहीं कुछ नहीं हुआ और खामोशी से दुकान किससे किससे आवंटित कर दिए गए, इसकी भी जांच होनी चाहिए और जांच पर सही चीज सबके सामने आनी चाहिए कि चास नगर निगम के जो कार्यकाल है उस दौरान क्या-क्या काम चास नगर निगम की तरफ से हुए हैं। दूसरी बात, जो बाल्टी घोटाले की बात होती है, कम कीमत पर बाल्टी खरीद ली गई, ऐसा आरोप उस दौरान डिप्टी मेयर साहब भी लगाते रहे हैं, नगर परिषद के जो पार्षदगण हैं उन्होंने भी लगाया कि जो बाल्टी की बात है इसमें जबरदस्त घोटाला हुआ है, कम कीमत की बाल्टियां खरीद कर अधिक दाम दर्शाया गया है, इस पर भी जांच होनी चाहिए, कार्मिक विभाग को इस पर भी ध्यान देना चाहिए। तीसरी जो मुद्दा है सबसे बड़ा, जो साफ सफाई से जुड़े हुए चीजों की खरीदारी की बात होती है, साफ सफाई से चूजे, चीजों की खरीदारी के मामले में अभी लंबे समय से मांग होती रही कि चास नगर निगम में भ्रष्टाचार हुआ है और ये सिर्फ निगम के जनप्रतिनिधियों ने नहीं, नहीं जो राजनीतिक दल है, झारखंड मुक्ति मोर्चा, मोर्चा, झारखंड मुक्ति मोर्चा, भारतीय जनता पार्टी, बड़े राजनीतिक दलों ने लगातार आरोप लगाए, लेकिन कहीं कुछ नहीं हुआ। लेकिन अब जाकर शुरुआत हुई है तो हो सकता है जो राजनीतिक दलों ने, पार्षदों ने और डिप्टी मेयर ने जो आरोप लगाए हैं उसकी भी जांच होगी और सब के सब सारे चीज सामने आएगी। प्रियंका।
जी बिल्कुल, लेकिन मैं एक बात और पूछना चाहूंगी आपसे शर्मा जी, जब भी हम मेरे हमारे दर्शक होते हैं वो हमारे News को देख रहे होते हैं, खबरों को देख रहे होते हैं, तो जब भी मैं किसी से बात करती हूँ, इन घोटालों के बारे में बोलती हूँ, इन मामलों के बारे में बोलती हूँ, तो उनका साफ कहना होता है कि आखिर ये हमसे कैसे रिलेटेड है, और कुछ लोग तो इन्हें सुनना भी पसंद नहीं करते हैं। तो हमें पहले अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे, उन आम नागरिकों को बताना चाहेंगे कि किस तरह से उनका भी नुकसान हो रहा है इसमें।
बिल्कुल, ये जो आप जितने भी जन कल्याण के कार्य देखते हैं, आम नागरिकों के द्वारा दिए गए टैक्स के पैसे से ही सरकार करती है, सरकार का अपना कोई इसमें राशि नहीं होती है। जनप्रतिनिधि उस कार्यों को देखने के लिए बनाए जाते हैं कि सही तरीके से उस क्षेत्र के लोगों के जो सरकार की योजनाएं हैं वो पहुंचे। लेकिन इस तरह की जब योजनाओं पर अनियमितताएं आती है तो लगातार जांच की मांग होती है, लोगों में आक्रोश होता है और चास नगर निगम में हमेशा ये आक्रोश देखा गया है और उस आक्रोश को लेकर ही सही अब धीरे-धीरे ही सही अगर इस चीज से शुरुआत हो रही है और अगर इसका सही सही जांच हो गया तो आने वाले समय में दूसरे जो अपर नगर आयुक्त हैं और चास नगर निगम के जनप्रतिनिधि हैं उनके बारे में भी कई चीजें सामने आएगी। इसमें सबसे बड़ी मामले जिसकी जांच होने की बात कही जा रही है प्रियंका, टेंडर घोटाला, टेंडर से जुड़ी हुई अनियमितता की बात कही जा रही है। और जब टेंडर की बात होती है तो कहा जाता है कि टेंडर कमेटी होती है। चास नगर निगम की एक टेंडर कमेटी हुआ करती थी जिन्होंने टेंडर देने का काम किया है और उनकी भी जांच होनी चाहिए कि किस स्तर से लोगों को टेंडर दिया गया, ताकि सच्चाई सबके सामने आए। और इससे लेकर आपने अभी कुछ दिन पहले ही देखा कि इससे पहले भी अखबार में एक खबर छपी थी कि जेल में रहते हुए कैसे तेल ले लिए जाते हैं चास नगर निगम में, और भारतीय जनता पार्टी की एक नेत्री इससे लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करती है और जांच की मांग करती है कि चास नगर निगम की मैं रहने वाली हूं, पूर्व मेयर प्रत्याशी हूं, तो मैं इस तरह खामोश नहीं रह सकती और चास नगर निगम के एक एक अनियमितताओं की जांच होनी चाहिए, जिससे लेकर अब शुरुआत हो चुकी है।
अभी जो है चास नगर निगम के चुनाव को लेकर भी सुगबुगाहट देखने को मिल रही है, क्या उस पर भी इसका असर पड़ने वाला है?
बिल्कुल प्रियंका, आने वाले समय में चास नगर निगम की ये जो जांच की बात हो रही है, अगर इससे सही सही तरीके से रिपोर्टिंग की जाती है, उस जांच के खुलासे होते हैं, तो आने वाले समय में चास नगर निगम के चुनाव को लेकर जब इन मामलों को सबके बीच ये मामला आएगा तो जरूर इस पर हड़कंप मचेगी, इस पर बवाल होगा, इस पर लोग कहेंगे कि जिस बातों को लेकर उस दौरान जनप्रतिनिधि बातें क्या करते थे, राजनीतिक संगठन बात क्या करती थी, जिसे खामोशी के बस्ते में डाल दिया गया था। लेकिन अब जब कार्मिक विभाग की तरफ से जांच के आदेश हुए हैं और कई बिंदुओं पर जांच की बात कही जा रही है, तो ऐसे में जब इसके रिपोर्ट आएंगे और रिपोर्ट सौंपी जाएगी, उसके बाद जब ये रिपोर्ट सार्वजनिक होगा तो आने वाले चुनाव में भी इसका असर देखने को मिलेगा। प्रियंका।
आपने सुना कि पूर्व जो अपर नगर आयुक्त थे शशि प्रकाश झा, उन पर जांच के आदेश दिए गए हैं और लगातार कहा जा रहा है कि जो डीसी है, जो कुलदीप चौधरी डीसी हैं हमारे, वो जो है इस जांच को गंभीरता पूर्वक ले रहे हैं और चास एसडीओ को इसका जिम्मा सौंपा है उन्होंने। मैं आपको बताऊं कि जैसा हमने अभी चर्चा किया कि किस तरह के अलग-अलग मामले जो है लगातार चास नगर निगम में उभर के आ रहे हैं, लगातार जो घोटाले हैं वो देखने को मिल रहे हैं और इसको लेकर लगातार जांच कमेटी भी बैठ रही है, लेकिन कभी भी इस पर कोई बड़ा एक्शन नहीं हो पाया और इस बार एक बार फिर से इसे गंभीरता पूर्वक लेके एक्शन करने की बात कही जा रही है और अब आगे एक्शन किस प्रकार से होगा ये हम आपको दिखाते रहेंगे। लेकिन उसके पहले मैं आपको बताऊं कि जो आम नागरिक है उनको हम कहना चाहेंगे कि कोई भी मामला होता है, कोई भी घोटाला होता है तो सबसे पहले आप पर असर होता है, क्योंकि आपके टैक्स के पैसे, सरकार के राजस्व जो कि आप भरते हैं, आपके पैसे का ये घोटाला चलता है। कैमरामैन देवेंद्र के साथ मैं प्रियंका, D Focus.